तो देखिए, त्योहारों पर हम बाहर से मिठाई लाते हैं, वो बहुत महंगी होती है, लेकिन आज जो हम मिठाई बनाएंगे ना वो घर पर ही बन जाएगी और बहुत ज़्यादा सामान नहीं लगते हैं। जो आपकी रसोई में होते हैं ना उतने ही आपको सामान चाहिए होते हैं और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मिठाई बनकर तैयार होती है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी super rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं rava laddu. ये बहुत टेस्टी बनते हैं और इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी से rava laddu. तो यहाँ देखिए, suji ke laddu को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है और यहाँ पर एक कटोरी मैंने सूजी ली है। तो देखिए, सूजी मोटी बारीक जैसे भी आप ले सकते हैं। तो देखिए, मेजरमेंट मैंने आज इस कटोरी से लिया है। अगर आपके पास इस तरह का कप हो तो कप से ले लीजिएगा, लेकिन मैंने यहाँ पर देखिए इस तरह से कटोरी ली है क्योंकि कप सबके पास नहीं होते हैं ना, तो घर में नॉर्मल से जो भी कटोरी है ना उसका मेजरमेंट ले लीजिएगा, या फिर आपको गिलास वगैरह ले सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से मैंने गैस को ऑन कर दिया है और चार से पाँच मिनट के लिए सूजी को भून लेते हैं। थोड़ा सा इसका कच्चापन दूर हो जाएगा, बस ज़्यादा इसे नहीं भूनना है हमें, कलर वगैरह इसका चेंज नहीं करना है। अब यहाँ देखिए, मैंने हल्का सा इसे भून लिया है, चार से पाँच मिनट भुना है, हल्की सी गर्म भी हो गई है अच्छे से। कलर देखिए बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है इसका। अब क्या करेंगे, गैस को ऑफ करेंगे और यहाँ एक मैंने बर्तन लिया है तो उसमें सूजी को डाल देते हैं। अब सूजी को क्या करेंगे, थोड़ा ठंडा करेंगे क्योंकि सूजी गर्म है ना, तो थोड़ा सा इसे ठंडा होने के लिए मैं इस तरह से थोड़े से फैला देती हूँ, देखिए, ताकि ये ठंडी हो जाए। अब यहाँ देखिए, सूजी जो है ना हमारी हल्की ठंडी हो गई है। तो यहाँ पर इसी कटोरी से माप कर मैं ले रही हूँ दूध। तो दूध यहाँ पर उबला हुआ दूध है, देखिए कच्चा दूध नहीं लिया है मैंने, उबला हुआ है और रूम टेम्परेचर वाला दूध, यानी कि ठंडा भी नहीं है गर्म भी नहीं है। और यहाँ देखिए आधा कटोरी और लिया, तो टोटल यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी दूध का लिया है और इसमें मिला दीजिए। तो देखिए थोड़े से लम्स हो जाएंगे क्योंकि ये जो सूजी है ना थोड़ी गर्म है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इस तरह से चला दीजिए इसे और बढ़िया से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, इसे ढककर दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। इसे क्या होगा ना, सूजी अच्छे से फूल जाएगी, तो इसे छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सी का जार लिया है और यहाँ मैंने इसी कटोरी से माप कर मैंने चीनी ली है। तो चीनी देखिए मैंने कितनी ली है, एक कटोरी में थोड़ी सी कम, यानी कि पौना कटोरी मैंने चीनी ली है। तो अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो लेवल करके ले लीजिएगा, यानी अच्छे से भर कर ले लीजिएगा, लेकिन ये जो मेजरमेंट है ना बिल्कुल परफेक्ट है। इसे अच्छे से पीस लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसे बारीक पीस लिया है और बढ़िया से पाउडर बना लिया है। तो इसे उठाकर साइड में रखेंगे। अब यहाँ देखिए इसी कटोरे से मापकर मैं ले रही हूँ देसी घी आधा कटोरी। तो देखिए पूरा घी बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है, आप घबराइए मत, घी बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, बहुत कम घी में ये तैयार होते हैं, लेकिन जितना लगेगा मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए तो यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है और गैस ऑन कर दिया है। तो यहाँ पर एक बड़ा चम्मच में घी, देसी घी का इस कढ़ाई में डाल रही हूँ। तो घी यहाँ पर हल्का सा हमारा गर्म हो गया है। तो यहाँ पर थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट लिए, जैसे कि बादाम, काजू, और इस तरह से उसे कट किया है बड़ा बड़ा सा ही, और इसे थोड़ा सा भून लेते हैं।
तो इसे बढ़िया से भून लेते हैं, थोड़ा सा हल्का सा इसका कलर चेंज करेंगे। ड्राई फ्रूट आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर जो पसंद नहीं हो उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हल्का सा कलर चेंज हुआ है, तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी किशमिश ली है तो वो भी इसमें ऐड कर देती हूँ और इसे भी थोड़ा भून लेते हैं। तो देखिए किशमिश है ना बहुत जल्दी भून जाती है, इसलिए इसे लास्ट में ही डाल दी। अब यहाँ देखिए किशमिश जो है हमारी हल्की हल्की फूलने लगी है, देखिए किस तरह से तैयार हो गई है। देखिए अच्छे से ये भुन चुकी है, यानी कि ड्राई फ्रूट जो है ना तैयार हो चुके हैं। तो क्या करेंगे, फटाफट से इन्हें निकालेंगे, क्योंकि ज़्यादा इन्हें अगर आप भून देंगे ना तो ये कड़वे हो जाते हैं। तो हल्का सा इनका कलर चेंज करना होता है हमें। तो यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट निकाल दिया, उसमें घी है देखिए, तो यहाँ मैंने आधा कप नारियल का बुरादा लिया है। यहाँ पर अगर आपके पास ये नहीं है तो जो गोला आता है ना आप उसे भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए इसे भी हल्का सा भून लेते हैं, थोड़ी थोड़ी खुशबू आने लगेगी तब आपको पता लग जाएगा। बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज मत कीजिएगा, थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज करना है इन्हें। अब यहाँ देखिए ये भुन चुका है अच्छे से और खुशबू आ रही है बढ़िया सी इसकी। तो अब इसे भी निकाल लेंगे। तो मैं इसे अलग से प्लेट में निकालूंगी। देखिए कितने अच्छे से भून गया है ये। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई वही ली है, अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो यहाँ पर एक चम्मच देसी घी और डाल रही हूँ उसमें। और जो हमारी सूजी हमने दूध में भिगो कर रखी थी ना, वो देखिए फूल गई है, देखिए किस तरह से तैयार हो गई है ये भी। तो बस अब इसे भी हम कढ़ाई में ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैंने सारा मिक्सर इसमें डाल दिया है देखें। और गैस को यहाँ पर मैंने स्लो कर रखा है। आपको गैस को है ना जो स्लो रखना है और लगातार इसे चलाते हुए भूनना है। तो देखिए धीरे धीरे से ये अपने आप थिक होने लगेगी और गाढ़ी होने लगेगी। तो लगातार चलाते रहिएगा। देखिए इस बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर थोड़ी सी मेहनत करनी है, लेकिन क्या है त्यौहार आ रहे हैं तो त्यौहार पर अच्छी सी मिठाई खानी है तो थोड़ी मेहनत कर लेते हैं। <laughs> तो चलिए यहाँ देखिए मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ। देखिए किस तरह से ये थिक होता जा रहा है, आपको दिख रहा होगा जो सूजी है ना बहुत जल्दी से पानी या दूध जो भी होता है ना उसे अच्छे से पी लेती है। यहाँ देखिए किस तरह से थिक हो रहा है और गैस को मैंने स्लो किया हुआ है, इस बात का ध्यान रखिएगा, गैस को स्लो रखिएगा। और आप देखिए मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, आप सादा कढ़ाई भी ले सकते हैं, जैसी भी कढ़ाई हो ना ले सकते हैं, बस ध्यान रखिएगा आपको लगातार चलाना है ताकि ये चिपके ना। तो यहाँ देखिए मैं इसे लगातार चला रही हूँ और किस तरह से ये थिक होती जा रही है। सबसे मेन पॉइंट होता है ना यही होता है, इसी समय का होता है जब आप अच्छे से इसे भूनते हैं तो आपके लड्डू है ना बहुत ही बढ़िया बनते हैं और एकदम खोए वाला टेस्ट आता है इसमें। जब आप एक बार इसे बनाकर देखेंगे ना तो आप इसे बार बार बनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए जब इस तरह से गाढ़ा सा हो जाए ना तब आपको यहाँ पर दो चम्मच इसमें डालनी है दूध की मलाई, फ्रेश दूध की मलाई डालिएगा, यानी कि ज़्यादा पुरानी मलाई मत लीजिएगा। तो यहाँ देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। इससे क्या होगा ना जो ये लड्डू है ना एकदम खोए जैसे लगेंगे, जैसे आपने इसमें मावा डाला हो। तो बढ़िया से इसे मिक्स कर दीजिए और भूनते जाइए। तो लगातार चलाते भूनिएगा। ये देखिए इस तरह से भुरभुरा सा हो जाएगा, धीरे धीरे से ये भुरभुरा सा बनने लगेगा। अभी देखिए डो की तरह तैयार हो रहा है, डो की तरह बन रहा है। तो इस तरह से मैश करते जाइए दबाते हुए इसे और इसे अच्छे से भूनते जाइए।
जब तक इसका दूध अच्छे से सूख नहीं जाता है ना बढ़िया से, तब तक हमें इसे अच्छे से भूनना है। देखिए अब यहाँ देखिए किस तरह से ये डो है ना जो थोड़ा थोड़ा सा अलग होने लगा है, अभी भुना नहीं है ये। यहाँ तो क्या कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा इसमें घी डाल रही हूँ, एक चम्मच देसी घी मैंने और डाल दिया है। और अब फिर से इसे भूनना चालू करेंगे। तो देखिए इसका कलर थोड़ा चेंज नहीं होता है, बस ज़्यादा नहीं होता है। ये जो लड्डू है ना ऐसे ही बनते हैं, बहुत बढ़िया लगते हैं, लेकिन खाने में इतने स्वादिष्ट होते हैं, बहुत ही टेस्टी। अब यहाँ देखिए किस तरह से ये अलग होने लगा है। देखिए डो किस तरह से बिखरने लगा है, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है अभी, अभी थोड़ा सा इसे टाइम लगेगा। इसे बनाने में आपको 10 से 11 मिनट लगेगी भुनने में, यानी कि बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती है इसे बनाने में। अब यहाँ देखिए किस तरह से ये बिखर रहा है और इसकी जो डलियाँ हैं मैं इसे मैश करते जा रही हूँ, बढ़िया से इसे भूनती जा रही हूँ। और देखिए मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, बिल्कुल आपको लगातार दिखाया है। यहाँ पर एक चम्मच मैंने और डाल दिया है इसमें घी। और देखिए किस तरह से ये बिखर रहा है, देखिए आपको दिख रहा है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं किस तरह से ये भुनता जा रहा है और जो दूध है ना वो सूखता जा रहा है। दूध जो है ना सूख जाता है अच्छे से तो एक खोए की तरह इसका टेस्ट आने लगता है। यहाँ देखिए किस तरह से भुरभुरा हो गया है और बढ़िया से ये भुन गया। देखिए कलर देख लीजिए, हल्का सा इसका कलर चेंज हुआ है यहाँ देखिए। तो क्या करूँ मैं 1 से 2 मिनट के लिए इसे और भूनूंगी अभी। जब इस तरह का हो जाए तो गैस को आप थोड़ा सा तेज़ कर सकते हैं। जब इस तरह से भुरभुरा सा हो जाए ना तब गैस को आप थोड़ा सा तेज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ देखिए कितने बढ़िया से ये भुन चुका है, ये देखिए बढ़िया कलर आ गया है। तो बस इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे हम। गैस को यहाँ पर मैं ऑफ कर देती हूँ। और देखिए इस तरह से बिखरने लगे ना, ध्यान रखिएगा। गैस को ऑफ कर दिया है और यहाँ पर एक बर्तन लिया है, तो बर्तन में जो है हमारा सूजी वाला मिक्सर इसमें डाल देते हैं। और देखिए कितनी धुआँ उठ रही है, बहुत ज़्यादा गर्म है। तो इसी समय हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। इससे क्या होगा ना, टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। जब इस समय डालते हो ना आप, गरम गरम में डालने से टेस्ट अच्छा आता है, खुशबू भी बहुत बढ़िया आती है। तो अच्छे से मिक्स कर दीजिए और अब इसे ठंडा होने दीजिए। देखिए किस तरह से धुएँ उठ रही है इसमें। अब यह देखिए मैं आपको घी भी दिखा देती हूँ। तो देखिए आधा कटोरी घी लिया था ना, एक चौथाई कप जितना हमारा घी लगा है, 3 से 4 चम्मच ही मेरी बड़ी वाली चम्मच घी की लगी है। देखिए बहुत ज़्यादा घी नहीं लगता है, बहुत कम घी में बनकर ये तैयार होते हैं लड्डू। अब यहाँ देखिए ये हल्का सा ठंडा हो गया, तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट थे ना वो इसमें ऐड करेंगे। और यहाँ पर जो नारियल का बुरादा था वो भी इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। ड्राई फ्रूट आप और भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद होना इसमें वो डाल सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है, बढ़िया से मिला दिया है। अब यहाँ पर थोड़ी सी मैंने पिस्ता लिए, उन्हें इस तरह से कट करके डाल रही हूँ। देखिए पिस्ता को आपको भूनना नहीं होता है, बस ऐसे डाल दीजिए और अच्छे से इसे भी मिक्स कर दीजिए। तो देखिए इसे अच्छे से ठंडा होने देना है, बस थोड़ा सा ऐसा लगे कि हल्का गुनगुना सा हो ना, वैसा ही तब तब होई, तब आपको इसमें डालनी है चीनी पाउडर जो हमने बना कर रखा था। ये देखिए ठंडा हो गया है, बहुत ज़्यादा गर्म में डालेंगे तो क्या होगा ना, जो चीनी होती है वो पानी छोड़ देती है। तो इस तरह बहुत ज़्यादा गर्म में बिल्कुल मत डालिएगा, हल्का सा गर्म होना चाहिए, हल्का सा। अब अच्छे से मैंने इसमें मिला रही हूँ, इसे बढ़िया से मिक्स कीजिए, रब करते हुए अच्छे से मिला दीजिए। देखिए ये जो आपको पाउडर दिख रहा है ना, बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। यहाँ देखिए बढ़िया से मैंने इसे मिक्स कर दिया है।
और लड्डू बहुत आराम से बनेंगे, देखिए बहुत ही आराम से, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी आपको इसे बनाने में। जो मेजरमेंट मैंने आपको बताया ना, आप परफेक्ट वही लेंगे तो आपके लड्डू बहुत ही गजब के बनेंगे। ये देखिए लड्डू बन चुके हैं, देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो छोटे बड़े जैसे भी आप चाहे बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने छोटे छोटे से बनाए। तो चलिए इन्हें सर्व कर लेते हैं। ये देखिए हमारे लड्डू है ना जो बनकर तैयार है। rava laddu देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। और आप इसे दिवाली पर बनाइए, ऐसे भी बनाएं, बहुत गजब लड्डू बनते हैं, एकदम मावे के जैसा टेस्ट आता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए तोड़ कर दिखाती हूँ, बहुत ही टेस्टी है देखिए। तो इस दिवाली से ज़रूर बनाइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।